हेलो भाइयों, तो स्वागत है आपका न्यू वीडियो में। जैसे पीईटी पीएसटी का रिजल्ट कब आएगा और मेडिकल कब तक होगा, बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट है और ये डाउट थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया इसलिए क्योंकि एक Viral Notice हो रहा है जिसमें ये लिखा हुआ है कि आपका जो मेडिकल है जून में ही होने वाला है। तो उस नोटिस के बारे में जानकारी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे और ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस कहाँ आएगा, कब आएगा उसके बारे में देखेंगे और रिजल्ट और पी मेडिकल कब तक होगा उसके बारे में भी हम लोग सटीक जानकारी के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। तो पहले उस नोटिस को हम देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि मेडिकल डेट कब होगा, ठीक है। देखिए ये नोटिस जो है आपको एक मेल मतलब बहुत वायरल हो रहा है जिसका सिग्नल और एक ईमेल के तहत ये नोटिस दिया गया है C A P F C R P F को, ठीक है। और इस नोटिस में ये चीज़ लिखा गया है कि सेकेंड वीक ऑफ जून में आपका मेडिकल होगा, ठीक है। और यहाँ पे सबसे नोटिस का ये मेन गलती ये दिखाया जा रहा है कि इसमें एन आई ए लिखा है। और भाई देख लीजिए ये साफ साफ क्लियर है ना कि फौज इतना बड़ा गलती नहीं कर सकता है। एनसीबी के जगह पे एनआईए लिख देगा, फौज है, कोई ऐसा मतलब कोई ऐसा संस्था नहीं है कि प्राइवेट उठ के आ गया आपको कोई भी नोटिस निकाल दे। इतना बेवकूफ़ वहाँ के लोग नहीं होते हैं। जो भी लोग इस नोटिस को सच्चाई बता रहे हैं ना, इतना तो समझ लीजिए फौज है, कोई बेवकूफ़ी नहीं है कि एनसीबी की जगह पर एनआईए लिख देगा, ठीक है। इस बात को आप मान के चलिए, बहकावे मत आइए। बशर्ते ये बहुत एक सोचा मतलब आप खुद देखिए ना कि मिशन मोड के तहत है, आपका मेडिकल जल्दी होने वाला है, तो एक्सपेक्टेड यहाँ पर लिखा जा चुका है सेकेंड वीक ऑफ जून, ठीक है। बस अब तो सेकेंड वीक ऑफ जून में होता अगर फिजिकल पोस्टपोन्ड नहीं हुआ होता। आप लोग को पता है कि नादिया जो वेस्ट बंगाल का एक सेंटर है बी एस एफ वन का, उसका फिजिकल पोस्टपोन्ड हो चुका है और फिजिकल पोस्टपोन्ड होने के एक जून से छः जून तक आपका उसका फिजिकल ही चलेगा। फिजिकल होने के बाद उनका मतलब प्रोसेस जो होगा सी ए पी एफ को भेजा जाएगा। बशर्ते ये चीज़ है कि सारे जगह का फिजिकल हो चुका है और इसका जो रिजल्ट बनता है वो स्टेट वाइज बनता है, तो और काम रुकेगा नहीं, काम तो चलता ही रहेगा, बशर्ते इसका लास्ट में होगा, इससे ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा रिजल्ट आने में और मेडिकल डेट उतना ज़्यादा मतलब ये नहीं होगा कि एक महीना बाद आएगा या पंद्रह दिन बढ़ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। स्टेट वाइज है, ठीक है। वेस्ट बंगाल का नहीं क्लियर हुआ है ना तो दूसरा स्टेट का C F C R P F अपना काम करते रहेगा उस चीज़ पर, तो उससे कोई डेट बढ़ने का दिक्कत नहीं है। बशर्ते ये जो मतलब इतना सीट है, सीट का डबल यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। और फौज इतनी बड़ी गलती नहीं करेगी, एनसीबी एनसीबी के जगह पे एनआईए लिख के इतनी बड़ी फौज नहीं करेगी गलती, बशर्ते, ठीक है। और भी कुछ हम लोग देख सक ले लेते हैं कि अगर नोटिस आएगा तो कहाँ नोटिस आएगा, कहाँ से हम विश्वास करेंगे उस चीज़ को हम देख लेते हैं। देखिए आपको सीधे क्रोम ब्राउज़र पे आना है, वहाँ पे आपको सीआरपीएफ को सर्च करना है। सीआरपीएफ सर्च करने के बाद जो ये दिख रहा है इस पर क्लिक करिए ऊपर वाले पे, ठीक है। आपको एक पोर्टल खुलेगी रिक्वायरमेंट डिटेल्स के बारे में और इसी जगह पे आपको नोटिस देखने को मिल जाएगा। और आपका जो नोटिस होगा इस जगह पे मतलब फर्स्ट में ही आपको देखने को मिल जाएगा। जो नाडिया का जो सेंटर बी एस एफ वन का जो कैंसिल हुआ था रिकंडक्ट पी टी पी एस टी, वो भी इसी नोटिस में मिला था, ठीक है। तो यहीं पर आपको देखने के लिए इस नोटिस में आप देखेंगे कि यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि एक जून से छः जून तक आपका फिजिकल होगा और अट्ठाईस को एडमिट कार्ड आएगा। तो आज इनका एडमिट कार्ड भी आ चुका है, ठीक है।
जैसे देखिए ये है एडमिट कार्ड का लिंक, यहाँ पे जो एडमिट कार्ड का लिंक है, एडमिट कार्ड का लिंक काम नहीं कर रहा था, बशर्ते अब लिंक काम कर रहा है क्योंकि उनका आज एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा तो उनका ये काम कर रहा है एडमिट कार्ड का लिंक, ठीक है। तो यही जो वेबसाइट है जिस पे हम विश्वास कर सकते हैं और कहीं विश्वास नहीं करना है, ठीक है। तो कोई भी नोटिस आएगी आपके इसी वेबसाइट पे आएगी और जैसे ही नोटिस आएगा हम टेलीग्राम में जुड़ जाइए, मैं उसको इन्फॉर्मेशन आपको जल्द ही वहाँ दे दूंगा, ठीक है। बशर्ते हम लोग देख लेते हैं कि कब तक आपका मेडिकल हो सकता है। क्या नोटिस में जो जून लिखा है तो क्या सच में जून में मेडिकल होगा या नहीं होगा, उस चीज़ पर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ठीक है। जैसा कि आप मेरा वीडियो देखते होंगे तो मैंने आपको डिटेल में बता दिया था कि आपका फिजिकल और ये रिजल्ट कब आएगा। अगर पिछले 2021 की बात करें तो 60 दिन लगभग बाद आपका रिजल्ट आया था और उसके 30 दिन बाद मेडिकल हुआ था, ठीक है। इस बार मिशन मोड में है तो हम आधा लेके चलते हैं क्योंकि रिजल्ट बहुत जल्दी दिया था। तो मान लीजिए 30 दिन में आपका रिजल्ट आएगा, देखिए 15 जून तक आपका रिजल्ट ही आएगा। कोई कुछ बोल रहा है उनको बोलने दीजिए, आप खुद सोचिए ना, छः तारीख छः जून तक आपका फिजिकल होने वाला है नाडिया वेस्ट बंगाल का, और ऐसा तो है नहीं कि बिना उसका रिजल्ट दिए हुए ही प्रोवाइड कर देगा रिजल्ट, सबका आ जाएगा तभी तो प्रोवाइड करेगा। तो छः तक उसका फिजिकल है, जिसका एब्सेंट होगा या कोई डेट में एग्जाम होगा उसको सात को फिजिकल कराएगा, अगर बाई the way कोई हुआ तो सात को फिजिकल कराएगा। सारा चीज़ सबमिट करके आठ को मान लीजिए वहाँ पे भेजेगा ए, ए, अपने सीआरपीएफ के पास, तो सीआरपीएफ ऐड भी तो करेगा। छत्तीस सौ कैंडिडेट हैं उसका, फिर मतलब छत्तीस सौ कैंडिडेट है उनका पीईटी पीएसटी का कट ऑफ वगैरह देख के फिर से उनको ऐड करेगा, ठीक है। तो इतना प्रोसेस करने में आराम से उसको टाइम लग जाएगा, कितना भी रिजल्ट तैयार रखे वो टाइम लग जाएगा। आपका पंद्रह जून तक आपका रिजल्ट ही आएगा, और ऐसा नहीं है कि रिजल्ट आए और पाँच दिन के बाद ही मेडिकल हो जाए, मतलब उसी दिन रिजल्ट आए उसी दिन मेडिकल भी होने लगे शुरू हो जाए, ऐसा नहीं होता है। मेडिकल के लिए कम से कम आपको सात दिन का समय दिया जाएगा, बशर्ते दस दिन पहले आपको सूचित भी किया जाएगा, ठीक है। क्योंकि फिजिकल में भी देखिए, फिजिकल भी होना था तो आपको बता दिया गया था कि आपको इकतीस को ही फिजिकल होगा, उसके बाद एक डेट आया जिसमें चौबीस से शुरू बताया गया, फिर एक को बताया गया, यानी कि नोटिस तो आपको देता ही रहा गया कि हाँ आपका फिजिकल अब होने वाला है, अब होने वाला है। आपको मतलब इतना तो आइडिया लग गया था कि हाँ फिजिकल जल्दी होने वाला है। तो देखिए बिना नोटिस के सीआरपीएफ किसी बच्चों को ऐसा नहीं करेगा, क्योंकि वहाँ पे रहने खाने और इंतजाम भी कराना होता है। बहुत लोग री मेडिकल प्री मेडिकल भी कराते हैं, पहले चेकअप कराते हैं, ठीक है। इस चीज़ के लिए आपको टाइम मिलेगा। तो आपको सोलह जून से पहले तो रिजल्ट आने वाला नहीं है, बशर्ते आपको कोई नोटिस मिल जाए, कुछ भी मिल जाए, आपका आने वाला नहीं है। आपका मेडिकल दस जुलाई से पहले शुरू नहीं होगा, ठीक है। वो नोटिस मान लेते हैं रियल है, रियल तो है ही नहीं, फौज मतलब गलती नहीं लिखेगी, एनसीबीजे के जगह पे एनआईए लिख दे, ऐसा हो ही नहीं सकता है। बशर्ते ठीक है, सेकेंड वीक ऑफ जुलाई है, ठीक, पच्चीस तारीख का वो पच्चीस मई का नोटिस है, रुकिए ना मैं दिखाता हूँ उसको। आपका ये पच्चीस मई के नोटिस है, फिजिकल पोस्टपोन्ड वाला छब्बीस मई को आया था, हो सकता है एक दिन पहले का हो, ठीक है। तो उसके अनुसार हम देखते हैं तो आपको छः दिन उधर पाँच माने ग्यारह दिन तो डिले हो गया, तो जून से सीधे आप सेकेंड वीक से ग्यारह दिन डिले कराइए, यानी कि दो सप्ताह आपका डिले होगा। तो ठीक है, जो सही मान रहे हैं उनके लिए भी है कि जुलाई में ही मेडिकल होगा, ठीक है। आ, उनको डिले करेगा इनको, क्योंकि रनिंग हो रहा है तो डिले तो करेगा ही ग्यारह दिन, और ग्यारह दिन यानी दो सप्ताह लगभग डिले हो गया, दो सप्ताह डिले होगा तो आपका जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका मेडिकल होगा, ठीक है।
और मैं भी यही बात बोल रहा हूँ कि जुलाई का फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक के लगभग में आपका मेडिकल होगा और आपका रिटेन का जो मतलब रिटेन का जो रिजल्ट आने वाला है पीटी पीएसटी का, वो 15 जून तक आ सकता है और 10 जुलाई तक आपका मेडिकल हो सकता है, ठीक है। बशर्ते देखिए अब आप लोग बच कर रहिए क्योंकि यूट्यूब पे घमासान होने वाला है Viral Notice के, फेक नोटिस के। बहुत सारे बच्चों को देखिए जहाँ मैक्सिमम संख्या होती है ना वहाँ लोग अपना मौका ढूंढते हैं और आपको परेशान करने के लिए ऐसा वैसा न्यूज़ फैलाएंगे ही। तो अब आप पे डिपेंड रहता है कि आप कितने संयम बना कर रहते हैं और आप कितना ऑफिशियली न्यूज़ को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो ये आप पे डिपेंड करता है। तो हम तो आपको बता दिए कि पन-, वो जो नोटिस है वो तो फेक है और आपका, अ, जो जून में तो मेडिकल नहीं होगा क्योंकि 6 जून तक आपका फिजिकल ही चलने वाला है और रिजल्ट आएगा और टाइम मिलेगा, यानी कि जुलाई को फर्स्ट, जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका मेडिकल हो सकता है। मिशन मोड में है, इसी के तहत मैं बता रहा हूँ। अगर प्रीवियस कभी देखें तो 60 दिन लगा था रिजल्ट देने में, ठीक है, और 30 दिन लगा था उसके बाद मेडिकल के लिए, यानी 3 महीना टोटल समय दिया था। लेकिन इस बार हम कम ही मान के, मतलब 50 दिन ही मान के चलते हैं, आधा मान के चलते हैं, तो उस अनुसार भी आपका फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में ही मेडिकल होगा, ठीक है। जिसको जो कहना है कहने दीजिए, उनका विचार है, मेरा विचार यही है, ठीक है। आशा है आप समझे होंगे, ठीक है। इस चीज़ के लिए थोड़ा ऑफिशियली फॉलो कीजिए। हाँ, पहले डाटा निकल के ऑफिस आ जाता है एसएससी का, माने फिजिकल से ही यही हो रहा है कि पहले ही डाटा निकल के आ जाता है, तो उसमें सच्चाई होती है, बशर्ते कम से कम कोडिंग जो लिखा हुआ चीज़ हो वो तो सही होना चाहिए, कि ऐसे ही कुछ भी आ जाए तो विश्वास कर ले। एनसीबी नहीं होता, अगर वहाँ पे एनसीबी होता एनआईए के जगह पे तो हम भरोसा कर सकते थे। वैसे भी एक्सपेक्टेड तो जुलाई में होने वाला ही है, तो कोई भी मतलब ऐसा कुछ दिक्कत है नहीं, ठीक है। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।